हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया साहब। तो कैसे हो मेरे बब्बर शेर और शेरनियों? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और तैयारी भी एकदम बेहतर तरीके से चल रही होगी। तो त-, आपकी तैयारी में चार चांद लगाने के लिए फिर से हम हाजिर हैं एक मज़ेदार वीडियो के साथ। प्यारे बच्चों, आज का जो वीडियो है ना वो बड़ा ही लाजवाब होने वाला है। आज तो भैया हम धमाका करने वाले हैं। बस आपको भी दिल लगा करके मेहनत के साथ अच्छे से पढ़ाई करनी होगी बच्चों। आज के इस वीडियो में हम केमिस्ट्री के सेकेंड चैप्टर वैद्युत रसायन का One Shot सॉल्यूशन देखने वाले हैं। भाई जिनकी तैयारी ठीक ठाक नहीं हुई है तो उनके लिए तो ये रामबाण है, और जिनकी तैयारी हुई है तो उनके लिए तो भैया ये यूं समझिए कि जैसे थोड़ा बीमारी होती है ना उसमें टैबलेट का काम कर जाएगा, थोड़ा तंदुरुस्ती और आ जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है बच्चों। आपको बस मेहनत के साथ अब लग जाना है, पढ़ाई करना है, क्योंकि अगर आप चाह लेंगे तो कुछ भी असंभव नहीं है। तो आपके लिए कुछ कहना चाहेंगे कि मायूस मत होना जिंदगी से, किसी भी वक्त तेरा नाम बन सकता है। कि मायूस मत होना जिंदगी से, किसी भी वक्त तेरा नाम बन सकता है। अगर दिल में हो आग और हौसले हो बुलंद, तो पेपर बेचने वाला भी कलाम बन सकता है। बिल्कुल भैया, हर एक चीज पॉसिबल है, आपके अंदर भी वो काबिलियत है, बस जरूरत है तो सिर्फ और सिर्फ उसे निखारने की, ठीक है ना। उस काबिलियत को बाहर लाने की ज़रूरत है और उसके लिए हम तो खड़े ही हैं। चलिए देखते हैं भैया, ठीक है ना, वैद्युत रसायन में सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक का आज हम पोस्टमार्टम करने वाले हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है वैद्युत प्रतिरोध या फिर प्रतिरोध क्या है, इसका मात्रक, ऐसे करके पूछेगा। ये सारे टॉपिक दो दो नंबर वाले होते हैं बच्चों, ठीक है ना। तो वैद्युत प्रतिरोध या प्रतिरोध की परिभाषा लिखना है और साथ ही इसकी इकाई भी। चलिए समझते हैं भाई, फिजिक्स में तो हमने प्रतिरोध को अच्छे से पढ़ा है, बट यहां भी समझना है कि प्रतिरोध एक्चुअल में होता क्या है। देखिए बच्चों, शब्दों की गहराई को समझिए, शब्दों के मतलब को समझिए। एक ये सेल है, ठीक है, सेल है, जैसे हमें पता है कि भैया सेल में क्या होगा, आपका इलेक्ट्रोड होगा, कैथोड, एनोड, ठीक। तो जब आंतरिक प्रतिरोध में हमने एक चीज बताया था कि सेल का घोल वैद्युत धारा के जो मार्ग में उत्पन्न, बाधा उत्पन्न करता है वो सेल का आंतरिक प्रतिरोध होता है। तो ये मतलब है कि प्रतिरोध होता क्या है। तो प्रतिरोध, रोध का मतलब रोधक, अवरोध उत्पन्न होता है जो जिसको बाधा बोलते हैं, संकट। तो प्रतिरोध का मतलब ही होता है बाधा। प्रतिरोध का मतलब क्या होता है भैया, बाधा होता है, ठीक है। तो ऐसा कारक यानी ऐसे फैक्टर जो वैद्युत धारा के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर दें। एकदम सिंपल वाली परिभाषा बताएंगे रसगुल्लों, कहीं बुक वगैरह से ऐसा नहीं कि हाँ आपको रटवा दें इधर उधर, नहीं। हमारा सिर्फ एक ही मतलब होता है भैया, एक ही मकसद है कि प्यारे रसगुल्लों को इतना कुछ दे सकें कि वो आराम से याद हो जाए। तो बस इतना ध्यान देना, ऐसा कारक जो वैद्युत धारा के मार्ग में रुकावट पैदा कर दे या वैद्युत धारा के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर दे, तो उस कारक को कहा जाता है प्रतिरोध। क्या कहते हैं भैया? प्रतिरोध कहते हैं। आई बात समझ में? तो अब हम यहां पे परिभाषा लिख दिया है हमने भैया, आपको रटने की जरूरत नहीं है। तो ऐसा कारक जो वैद्युत धारा के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर दे उसे अपन क्या बोलते हैं बच्चों? प्रतिरोध कहते हैं। अगर हम प्रतिरोध की बात करें भैया तो इसे किससे दर्शाया जाता है? इसे आर से दर्शाते हैं, ठीक है ना। प्रतिरोध को किससे दर्शाते हैं बच्चों? तो आर से दर्शाते हैं, ठीक। चलिए अब यहां पर देखिएगा, इसमें जो फार्मूले हैं इस पे न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा पूछते हैं। इस चैप्टर के बच्चों याद रखना, इस चैप्टर में न्यूमेरिकल बहुत मजेदार वाले बनते हैं, ठीक। हर साल एक तीन नंबर का या फिर चार नंबर का न्यूमेरिकल बनता है। तो यहां पर लिखेंगे आर बराबर, ठीक, जो प्रतिरोध के बराबर फार्मूला होता है आर बराबर होता है बच्चों rho into L upon A, ठीक है। कहां से आया, क्यों आया, कैसे आया, काहे आया, ये सब बताएंगे, ठीक है ना। अभी फार्मूला जानिए जिससे आपको सवाल इसमें हल करना है, न्यूमेरिकल लगाना है, तो उसके लिए फार्मूला आर बराबर rho into L upon A, ये हो जाता है, ठीक है, प्रतिरोध के बराबर फार्मूला। अब एक चीज ध्यान देना बच्चों, इसमें अगर आप देखें तो आपको दो चीजें निकल कर आपके सामने आ रही हैं, ठीक है। कभी कभार यह पूछ लेता है कि जो प्रतिरोध होता है वो किस बात पर निर्भर करता है। पूछा गया है पिछले ही साल 2024 में भी, 22 में भी आया है कि प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है ना, या प्रतिरोध को भाई कौन-कौन प्रभावित करते हैं, इस तरह से क्वेश्चन कुछ बनता है। तो एक चीज अगर इसमें देखें तो एक चीज ध्यान देना भैया, ये जो प्रतिरोध है किसके अनुक्रम अनुक्रमानुपाती है? लंबाई के, ठीक है। तो कहने का मतलब पहली चीज है भैया कि जो प्रतिरोध होता है वो किसके अनुक्रमानुपाती होता है, तो ये लंबाई के, ठीक है, यानी तार की जो लंबाई होती है, ठीक है ना। दूसरी बात बच्चों, जो प्रतिरोध होता है, ठीक, वो किस पर निर्भर करता है, तो ये होता है क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती, क्योंकि अगर देखें तो वन अपान ए है तो ये क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती भी होता है। इतनी चीज समझना है ना, ठीक है ना। मतलब यह है कि भैया प्रतिरोध अगर लंबाई के अनुक्रमानुपाती है, इसका मतलब होता है बच्चों कि किसी तार की लंबाई अगर बढ़ाएंगे प्रतिरोध के मान में भी वृद्धि होगी, लंबाई कम करेंगे तो प्रतिरोध भी कम हो जाएगा। बट यहां पर जो है आर ये है व्युत्क्रमानुपाती वन अपान ए के, यानी तार का क्षेत्रफल अगर बढ़ेगा तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, अगर प्रतिरोध बढ़ रहा है तो क्षेत्रफल कम हो जाएगा। इसका मतलब ही यही होता है, व्युत्क्रमानुपाती का मतलब ये होता है, और यहां पर इसका भी मतलब हमने बता दिया। अब यहां पर अगर ध्यान दे बच्चों तो इसका अगर मात्रक पूछ लिया जाए रसगुल्लों कि मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक ध्यान से समझना, इसका मात्रक होता है ओम। आपने फिजिक्स के अंतर्गत पढ़ा है, ठीक है ना, ओम, जिसको अगर हम बात करें तो इस तरह से लिखते हैं। अगर इसका प्रतीक पूछ ले, ठीक है, यानी इस तरह से बना है सैम्बल, तो ये इसका क्या हो जाता है, मात्रक हो जाता है, ठीक है ना। तो समझ में आया भैया, मात्रक क्या हो जाएगा। और प्रतिरोध पूछ ले किन बातों पर निर्भर करता है, तो लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है और क्या है, तार के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ये दो बातों पर निर्भर करता है, जो आपको यहां से फिगर मतलब ये से सूत्र से ही दिखाई पड़ रहा है, ठीक। इसमें कोई नई चीज हमने इन्वॉल्व नहीं किया है। चलिए भैया इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया बच्चों। और एक बात का ध्यान देना, अगर आपने अभी तक नोट्स नहीं बनाया है तो इसको जरूर बना लेना, क्योंकि ये इतना आसान है, इतना ज्यादा आपको हम सिंपल तरीके से भाई हर एक टॉपिक देंगे कि आप कहीं भी जाओ नहीं मिलेगा। जाओ तुम चाहे जहां, बस याद करोगे वहां, किसको, हमको याद करोगे, ठीक है ना। इस इतना आसान आपको देने वाले हैं, इसीलिए बोलते हैं भैया ये One Shot वाला तो आपको हर हाल में नोट्स बनाना ही पड़ेगा बच्चों, क्योंकि यही बोर्ड एग्जाम में आपके लिए रामबाण साबित होगा, ठीक। चलिए दूसरा देख लेते हैं। दूसरा है भैया कि चालकत्व की परिभाषा व मात्रक लिखना है। चालकत्व किसे कहा जाता है, ठीक है। तो चालकत्व क्या होता है बच्चों, अभी आपने देखा प्रतिरोध, क्रम से याद रखना, प्रतिरोध देखा तो प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम होता है, यानी प्रतिरोध का जो उल्टा होता है, उसी को कहा जाता है चालकत्व। क्या कहते हैं, चालकत्व कहते हैं। आई बात समझ में, ठीक है। तो आराम से लिखेंगे कि प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं, मतलब चालकत्व कहते हैं या चालकता, ठीक। अगर बात करें इसको तो भैया इसे कैपिटल सी से दर्शाते हैं, इसे कैपिटल सी से दर्शाते हैं, ठीक है ना भैया, कैपिटल सी से दर्शाते हैं। अब उसके बाद अगर हम बात कर लें इसका फार्मूला, तो इसका फार्मूला हो जाएगा सी बराबर वन अपान आर. इस पे भी न्यूमेरिकल बनते हैं, सौ में सौ प्रतिशत गारंटी के साथ कर रहे हैं भैया, कोई गारंटी नहीं लेता है, लेकिन हम ले रहे हैं इस टॉपिक के लिए, ठीक। इस टॉपिक का मतलब यही के लिए नहीं, इसमें जितनी परिभाषा दे रहे हैं सौ परसेंट है, उसमें एक न्यूमेरिकल बनता है पूरे चार नंबर में या फिर तीन नंबर में। कोई भी पेपर हो, किसी भी पेपर की बात कर रहे हैं बच्चों, अगर सात सेट बनते हैं तो सातों में रहेगा, है ना, ऐसा नहीं है, आएगा, चाहे दो में आए चाहे तीन में आए या फिर सब में आ सकता है, लेकिन आएगा, ठीक है ना। अब इसके बाद अगर हम यहां से, हमने तो ये चीज निकाल दिया भैया कि वन अपान आर, ठीक, सी तो बता दिया ये क्या है, चालकत्व है, प्रतिरोध है। अब इसके बाद अगर हम इसका मात्रक निकालना चाहें इसका अगर मात्रक निकालना चाहें तो मात्रक क्या हो जाएगा बताइएगा भाई। वन अपान आर है, ठीक भाई, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है भाई, यहां से अगर देखेंगे तो वन अपान प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, ठीक है। तो अगर हम इसको लिखना चाहेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं भैया, इसको अगर मात्रक में लिखना चाहेंगे तो हम वन अपान ये, तो इसको लिख सकते हैं ओम इनवर्स वन, ठीक। अगर हिंदी में लिखेंगे ओम, इसको या ओ एच एम ऐसे लिखा जाता है, ठीक, इनवर्स वन, या फिर ऐसे लिख देंगे, ठीक है, ओम इनवर्स वन, ठीक है, ओम इनवर्स वन, या इसी को क्या पढ़ा जाता है, मोहो, इसी को मोहो पढ़ते हैं, ठीक है, हिंदी में ऐसे लिखा होता है, ठीक, मोहो, ठीक है, या इसी को बच्चों साइमन भी कहते हैं, कैपिटल एस। तो आप देख रहे हैं कितने सारे मात्रक हो गए भैया, आपके सामने देख रहे हैं कितने सारे मात्रक हो गए। एक तो ओम इनवर्स लिखिए, ठीक, या इसको इस तरह से, या इसी को मोहो लिखिए, या फिर इसी को साइमन लिखिए। ये सारे के सारे मात्रक क्या हैं, चालकत्व के हैं बच्चों, ठीक है। कोई भी चीज़ ना छूटने पाए, याद रखना। कभी पता चले पूछ लिए ये ओम इनवर्स ना दिया रहे ऐसे दे दे, इस ये भी ना दिया रहे मोहो दे दे, तब क्या करोगे? पता चले ये भी ना रहे साइमन दे दे, तो दिक्कत हो जाएगा ना, इसलिए भी कोई चीज़ छूटने ना पाए। आई बात समझ में? चलिए जल्दी से इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया भैया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये भैया इंपॉर्टेंट है, स्टार बना लीजिए, टपकेगा पेपर में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, काफी ज्यादा पूछा जाता है, ठीक। विशिष्ट प्रतिरोध का मतलब की परिभाषा व इसकी इकाई या फिर मात्रक कह लें, बहुत ही मजेदार टॉपिक है। अब देखिएगा, इसको परिभाषा समझने से पहले समझिएगा, जैसे मान लेते हैं कि कोई चालक तार है, ठीक है, इसकी लेंथ लंबाई हम कुछ एल मान लेते हैं, इसके तार के अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है हम मान लेते हैं वो ए है, ठीक। तो अब परिभाषा समझना, ये कोई पदार्थ है भाई, किसी पदार्थ का ही तार होगा, ठीक है, किसी भी चीज का कुछ भी हो सकता है आपका, ठीक। तो किसी पदार्थ के एकांक अनुप्रस्थ काट वाले, मतलब ए का मान एक मीटर स्क्वायर रख दें, या फिर अगर सेमी में मानते हैं तो एक सेमी स्क्वायर रख लें, ठीक है। तो एकांक अनुप्रस्थ काट वाले, ठीक है, तथा एकांक लंबाई यानी एल का मान भी चाहे एक मीटर ले लें चाहे एक सेंटीमीटर, ठीक है, एकांक लंबाई के तार में जो भी प्रतिरोध उत्पन्न हो जाए उस प्रतिरोध को कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक है ना, एक विशिष्ट प्रतिरोध होता है। समझ में आ गया हमने क्या बताया भैया, किसी पदार्थ के एकांक अनुप्रस्थ काट वाले क्षेत्रफल तथा एकांक लंबाई के तार में जो भी प्रतिरोध उत्पन्न हो जाए, यानी इसमें जो भी प्रतिरोध उत्पन्न हो जाता है भैया, उस प्रतिरोध को ही कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध या फिर प्रतिरोधकता। इसको रो से लिखा जाता है बच्चों, ठीक है, इसको रो से लिखा जाता है तो लिखेंगे कि इसे इस तरह से पी की तरह होता है, रो से दर्शाते हैं, इसे रो से दर्शाते हैं, ठीक है। अभी जो हमने परिभाषा मतलब एक प्रतिरोध वाला सूत्र लिखा था, क्या लिखा था बच्चों? आर बराबर, याद करो वो दिन, rho into L upon A लिखा था, लिखा था ना रसगुल्लों। तो इसी में अगर आप गौर से देखेंगे भैया, अगर यहां पर हम क्या कर दें, रो बराबर जब कर देंगे तो रो बराबर क्या हो जाएगा, ठीक, रो बराबर जब रो कर देंगे तो आर इसके साथ चला जाएगा, तो भैया आर ए हो जाएगा, और नीचे क्या हो जाएगा बच्चों, तो नीचे एल चला आएगा। तो आपका जो मेन फार्मूला हो जाएगा विशिष्ट प्रतिरोध बोले तो रो, हमने बताया ना इसको क्या पढ़ते हैं, तो ये क्या है बच्चों, ये सब पी की तरह होता है, थोड़ा टेढ़ा, इसको रो पढ़ते हैं, याद रखना, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, रो बराबर आर ए अपान एल, यही हो जाएगा। और इसीलिए तो कहा ना कि भैया जैसे हमने भी फिगर बनाया था कि मान लेते हैं कि कोई तार है, ठीक, अब इसकी लंबाई हमने क्या ले लिया है कि मान लेते हैं कि भैया इसकी लंबाई यहाँ पे लंबाई एल है, ठीक, ये एल लंबाई है, उसके बाद इसका क्षेत्रफल ए है। तो अभी परिभाषा जो कुछ भी आपने बनाया, अभी हमने यही तो बनाया, ये जो परिभाषा निकल कर आया है इसी फार्मूले में से आया है। अगर इस फार्मूले में गौर से समझिएगा, अगर हम आर के बराबर, सॉरी, अगर हम ए के बराबर बच्चों क्या रख दें, ए के बराबर रख दें एक मीटर स्क्वायर बता दिया, चाहे एक सेमी स्क्वायर रख दें, ठीक है, और एल के बराबर अगर आपने एक मीटर रख दिया या फिर एक सेमी, भाई अगर दोनों रखेंगे मीटर में तो मीटर में रहेगा, अगर दोनों सेमी में रखना चाहें सेमी में भी लिख सकते हैं। तो यहां पर अब आप थोड़ा दिमाग लगाइएगा, एल ए के स्थान पे एक रख दिया जाए, एल के स्थान पर भी एक रख दिया जाए, देन इस फार्मूले में क्या हो जाएगा, रो बराबर केवल और केवल आर बचा कि नहीं बच्चों, बचा कि नहीं बताइएगा भैया, आर बराबर मतलब रो बराबर केवल आर। तो ये परिभाषा यहीं से तो निकल कर आई है जो लिखा है आपने, ठीक है। ऐसे बोल सकते हैं कि जो विशिष्ट प्रतिरोध है उस प्रतिरोध के बराबर होता है जो एकांक, ठीक, अनुप्रस्थ काट वाले क्षेत्रफल तथा एकांक लंबाई वाले तार में उत्पन्न होता है। बात समझ में आई? पल्ले पड़ा भैया, क्या बताया कि जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है उस प्रतिरोध के बराबर होता है। हमने बताया ना, ये यहीं से निकला है परिभाषा कि विशिष्ट प्रतिरोध उस प्रतिरोध के बराबर होता है जो एकांक अनुप्रस्थ काट वाले क्षेत्रफल तथा एकांक लंबाई के तार में उत्पन्न होता है। सीधी सी बात है बच्चों, और कुछ भी नहीं रसगुल्लों। अब इसका भैया हम निकालना चाहेंगे मात्रक।
अब यहां से आप निकालेंगे अगर मात्रक, तो मात्रक क्या हो जाएगा, गौर से देखिएगा। मात्रक कैसे निकालेंगे, अब देखिए बच्चों, थोड़ा यहां पर आप दिमाग लगाइए कि रो बराबर, हमने बताया नहीं कि मात्रक निकालना है, तो यहां पर समझना आर का मात्रक, आर क्या है, प्रतिरोध, प्रतिरोध का मात्रक है ओम, प्रतिरोध का मात्रक ओम है, ठीक है। अब अभी हमने बताया ना, ए को अगर आप मीटर स्क्वायर में लिखना चाहते हैं तो भैया यहां मीटर स्क्वायर में भी लिख सकते हैं, क्योंकि क्षेत्रफल का मात्रक मीटर ही स्क्वायर लिखें या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर लिखेंगे। और उसके बाद नीचे क्या था भाई, फार्मूले में देखिए एल है, तो एल का अगर हम देखें लंबाई का मात्रक भी मीटर। तो अब जरा गौर से देखिएगा, अगर एक ये कट जाएगा, एक ये कट जाएगा, तो मात्रक क्या निकल कर आया, मात्रक यहां ओम है, ये मीटर, तो इसका मात्रक हो जाएगा ओम मीटर, ओम मीटर। अब हमने ये भी तो बता दिया, अगर भाई दोनों जैसे मान लेते हैं, अगर आपने सेमी में रख दिया तब इसका मात्रक बच्चों ओम सेमी भी हो सकता है, क्योंकि वहां पर जरूरी नहीं कि बस ऐसे ही ओम मीटर में ही आएगा। तो याद रखना बच्चों, ये मात्रक हमने बोला ना कि चाहे आप ओम मीटर लिखें या अगर सेमी में रख देंगे तो सेमी में हो जाएगा, ओम सेमी लिखें, वहां पर जैसा विकल्प होगा, ठीक। वहां पर अगर भैया सीजीएस पद्धति के रूप में है तो सीजीएस पद्धति में लिखेंगे, एमकेएस पद्धति में है तो वो भी लिखेंगे, ठीक है। तो चाहे ओम मीटर कहें या ओम सेमी कहें। भाई आई बात समझ में, क्लियर हुआ बच्चों? चलिए इसको भी जल्दी से छाप लीजिए। हो गया भैया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक है, अगला टॉपिक है कि विशिष्ट चालकत्व की परिभाषा। देखिए विशिष्ट प्रतिरोध हो गया, ठीक है भाई, प्रतिरोध हुआ, फिर चालकत्व हुआ, फिर विशिष्ट प्रतिरोध हुआ, अब विशिष्ट चालकत्व आएगा, है ना, सब साथ में लेकर चल रहे हैं। अब विशिष्ट चालकत्व की परिभाषा व मात्रक लिखना है आपको, कैसे होगा भैया? अभी जो परिभाषा इसके पहले देखा, यानी विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा देखा जिसको रो कहते हैं, उसी के अपोजिट को, यानी उसी के व्युत्क्रम को, उसी के प्रतिलोम को क्या कहते हैं? विशिष्ट चालकत्व कहते हैं। थोड़ा दिमाग लगाइए, परिभाषा एकदम सिंपल है। प्रतिरोध पहले हमने देखा, फिर जब सी का बात आया तो भैया हमने प्रतिरोध का उल्टा कर दिया तो विशिष्ट प्रतिरोध, सॉरी सॉरी चालकत्व का आ गया। फिर हमने क्या देखा? रो देखा, यानी विशिष्ट क्या देखा? हाँ, विशिष्ट प्रतिरोध दिए देखा। अब जब विशिष्ट चालकत्व की बात आ रही तो इसको कैसे दर्शाते हैं? अब विशिष्ट प्रतिरोध का व्युत्क्रम कर दो, यानी जो प्रतिरोध का व्युत्क्रम किया तो चालकत्व की परिभाषा आया, अब विशिष्ट प्रतिरोध का उल्टा कर दिया तो विशिष्ट चालकत्व की परिभाषा आ गया। ठीक है ना भैया, एकदम मजेदार है। ठीक है, चलिए, तो विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं रसगुल्लो? विशिष्ट चालकत्व कहते हैं। अगर लिखना चाहेंगे इधर लिख देते हैं भैया कि इसे कप्पा, देखिए ऐसे लिखा जाता है तो इसको कप्पा बोलते हैं, कप्पा। कटप्पा से याद रखना, कप्पा हमेशा याद रहेगा, है ना। कटप्पा ने बाहुबली बलि को क्यों मारा पता चल गया ना, तो बस उन्हीं को याद रखना। कप्पा, कप्पा से कटप्पा याद रहेगा। से दर्शाते हैं, से दर्शाते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं बबुआ, अब परिभाषा लिखेंगे ना बच्चों। हमने क्या बताया कि विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक, तो के बराबर या कप्पा बराबर एक बटे रो। रो क्या है? विशिष्ट प्रतिरोध। तो यही तो भैया देखना था कि विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं, तो विशिष्ट चालकत्व यानी कप्पा या विशिष्ट चालकता होता है, कप्पा कहते हैं, ठीक है ना। या अब यहां से अगर फार्मूला निकालेंगे, वन अपान रो बराबर देखा आपने फार्मूला आर ए अपान एल, है ना भाई, रो बराबर आर ए अपान एल निकाला था, तो इसमें कि भाई इसका अपोजिट करना है तो ये चीज ऊपर चला जाएगा, तो के बराबर क्या निकल कर आएगा, तो ये अब की बार एल ऊपर हो जाएगा, नीचे हो जाएगा आर ए, नीचे क्या हो जाएगा बच्चों, आर ए हो जाएगा, ठीक है, नीचे हो जाएगा आर ए, ठीक। आई बात समझ में विशिष्ट चालकत्व की। अब यहां पर एक चीज ध्यान देना, अब यहां पर अगर मात्रक निकालना होगा तब हम मात्रक कैसे निकालेंगे भाई, हर एक चीज तो पता है आपको, ठीक। अगर आपको यहां से अब मात्रक इसका निकालना हो तो मात्रक कैसे निकालेंगे, मात्रक के लिए समझिएगा ध्यान से, एकदम बढ़िया तरीके से समझना। लंबाई का मात्रक मीटर, ठीक, और नीचे क्या है, प्रतिरोध का मात्रक ओम। फिर उसके बाद ये क्षेत्रफल है इसका मीटर स्क्वायर, या हमने बताया सेमी स्क्वायर, अगर जिसमें रखेंगे तो दोनों। अब ऐसा नहीं एक मीटर में रख दो एक सेमी में रख दो तब भी गलत हो जाएगा। तो भैया मीटर से अगर एक मीटर कट जाएगा तो ये आपका मात्रक निकल आया, भाई ऊपर तो कुछ नहीं है, वन अपान ओम बचा है, तो एक बटे ओम को क्या लिख सकते हैं, ओम इनवर्स लिख सकते हैं। ये भी ऊपर जाएगा तो इसको लिख सकते हैं मीटर इनवर्स, तो भैया ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से लिखा जा सकता है। या बच्चों इसी को भैया प्रति ओम, ठीक, देखिए प्रति ओम को क्या कहते हैं, ओम इनवर्स को क्या कहते हैं, मोहो कहते हैं कि नहीं, याद है ना, इसी को क्या कहते हैं, मोहो, ठीक।
मोहो आप मतलब फिर इनवर्स नहीं रह जाएगा, मोहो या हिंदी में लिख देते हैं इसी को मोहो, और उसके बाद ये मीटर इनवर्स वन, ठीक है ना, ऐसे करके। या फिर हम एक मिनट भाई, ये ज़्यादा सिस्टमेटिक रहेगा, ज़्यादा अच्छा लग रहा है अंग्रेजी में तो मतलब दोनों इस तरह से लेटर में है, तो मोहो फिर मीटर इनवर्स वन कह सकते हैं। या फिर बच्चों इसी को मोहो को क्या पढ़ते हैं, साइमन मीटर इनवर्स वन। तो इस तरीके से लिखा जा सकता है। हमने बोला ना कि भैया इसमें यही चीज़ समझना होगा आपको, तो ये परिभाषा मतलब इतने मात्रक हो जाते हैं। अगर सेमी में जैसे या करके ध्यान देना, मान लेते हैं ऐसा नहीं है विकल्प में, तो विकल्प में फिर इस तरह से आएगा ohm inverse one semi inverse one, ऐसे करके आएगा, मोहो सेमी इनवर्स वन, फिर ऐसे साइमन सेमी इनवर्स वन, ऐसे करके आएगा, ठीक। क्योंकि अभी हमने एक चीज बताया था आपको, ऊपर ही बताया है बच्चों, फिर से लिख देते हैं ताकि मेरे प्यारे रसगुल्लों को भाई कोई भी डाउट ना रह जाए, ठीक, कोई भी डाउट ना रह जाए। देखिए चाहे तो आप ओम इनवर्स लिखिए, एक ही बात है, या तो भैया हमने क्या बताया कि आप मतलब मोहो लिख दीजिए, ठीक है, क्या लिख दीजिए, मोहो लिख दीजिए, या तो हमने बताया बच्चों इसी को साइमन कहा जाता है, कैपिटल एस। तो बच्चों इन इसीलिए हमने इसको तीन तरीके से लिखा, तो किसी भी तरीके से हो सकता है, ठीक है। इसी तरह से नीचे भी सब में सेमी सेमी लगाकर लिख सकते हैं। मेन बस याद रखना कि इस ohm inverse one metre inverse one या प्रति ओम प्रति मीटर ऐसे भी लिखा रहेगा, ठीक। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रति ओम प्रति मीटर, प्रति ओम प्रति मीटर, ऐसे भी लिखा जा सकता है, कोई दिक्कत ना, बट ये पहला वाला याद रखना, ठीक, ज़्यादा बढ़िया होगा। आई बात समझ में बच्चों? चलिए इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया भैया। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक, हमारा अगला टॉपिक क्या। अब यहाँ से शुरू होंगे थोड़े मज़ेदार वाले टॉपिक, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इस टॉपिक को भी कि सेल स्थिरांक की परिभाषा दीजिए, वह इसकी इकाई भी लिखना है आपको। सेल स्थिरांक किसे कहते हैं, ठीक है, क्या होता है सेल स्थिरांक। देखिए बड़ा ही सिंपल सा टॉपिक है। अभी हमने बताया जैसे एक क्या करेंगे भैया, आपने एक सेल ले लिया, ठीक। अब उसके बाद बच्चों जैसे इसमें हमने बताया कि आप दो प्लेटें इसमें डाल देते हैं तो इसी को इलेक्ट्रोड कहते हैं। वैसे कहें तो भैया एक पे माइनस एक पे प्लस, यानी कैथोड होता है, ये एनोड होता है, इतनी तो बात सबको मालूम है। अब अगर ध्यान से समझना भैया, इसके इसके बीच की दूरी, ठीक, जो भी दूरी हो, मान लेते हैं एल है, और इसका प्लेटों का क्षेत्रफल क्या है, ए है।
तो जो सेल स्थिरांक होता है वो क्या होता है कि प्लेटों के बीच की दूरी तथा प्लेटों का परिच्छेद जो क्षेत्रफल होता है इसका अनुपात ही कहलाता है सेल स्थिरांक। एकदम सिंपल सा परिभाषा, क्या बताया, ठीक, हमने बताया भैया कि इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी या प्लेटों के बीच की दूरी तथा क्षेत्रफल के अनुपात को, ठीक, यानी प्लेटों के बीच की दूरी L है, अनुपात क्षेत्र मतलब क्षेत्रफल A है, इसका जो अनुपात है वही कहलाता है सेल स्थिरांक, ठीक है, वही क्या कहलाता है, सेल स्थिरांक कहलाता है। और बात करें तो इसे भैया, इसे x से दर्शाते हैं, x से दर्शाते हैं, ठीक है, इसको x से दर्शाते हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा, हो जाएगा x बराबर L अपान A, ठीक है, x बराबर L अपान A, यही क्या हो जाएगा, सेल स्थिरांक, ठीक है, सेल स्थिरांक के बराबर फार्मूला। अगर यहीं से जैसे अगर मात्रक वगैरह पूछ लिया जाए तब भैया, अगर मात्रक पूछ लिया जाए तब आप क्या करेंगे, तो मात्रक के लिए बच्चों ध्यान से समझना रसगुल्लों, मात्रक में अगर देखें लंबाई का मात्रक मीटर होगा या फिर कह लें सेमी होगा, तो जिसे हम मीटर से पहले निकाल लेते हैं मीटर, नीचे क्या है बच्चों, क्षेत्रफल है, तो इसका मीटर स्क्वायर या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो भैया यहाँ पे हम मीटर स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो अगर देखें तो एक मीटर से एक मीटर काट देते हैं, बचा क्या बच्चों, ये बच गया मीटर इनवर्स वन, यही तो बचा ना। या फिर हमने बताया जैसे सेंटीमीटर में अगर लिखना है तो भैया सेंटीमीटर में जैसे आप लेकर चलते तो या फिर इसको सेंटीमीटर यानी सेमी इनवर्स वन लिखते, ठीक, इसीलिए बोलते हैं दोनों साथ लेकर के चलना है तो ज़्यादा बेटर होता है, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, सेल स्थिरांक का मात्रक हो जाएगा, मीटर इनवर्स वन या सेंटीमीटर यानी सेमी इनवर्स वन लिखिए, कुछ भी लिख सकते हैं, सिंपल सा टॉपिक है। चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए, हो गया बच्चों। चलिए अब यहां से इसके बाद से लाजवाब वाले टॉपिक अब शुरू होंगे। अभी तक तो भैया ट्रेलर था, पिक्चर अब शुरू होगी, है ना, और पिक्चर हिट कराना है बच्चों, इतना याद रखना, ठीक है। चलिए अब यहां पर हमको देखना है कि मोलर चालकता क्या होता है, और इस टॉप मतलब चैप्टर में ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और इस टॉपिक पर बात करें, ये मोलर जो चालकता है इसके लिए जो फार्मूला होता है भैया, उस पर फार्मूले पर न्यूमेरिकल बड़े बनते हैं लाजवाब वाले। तो मोलर चालकता क्या है, इसकी इकाई व मतलब मात्रक आपको लिखना है। चलिए इसको समझते हैं, पहले अच्छे से इसको समझते हैं।
हमने क्या लिया कि कोई यहाँ पे एक मतलब पात्र ले लिया, बर्तन, ठीक है, और इसके अंतर्गत हम मान लेते हैं भैया क्या है, सेल का घोल है। पहले दो इलेक्ट्रोड बना लेते हैं इसमें, इसमें दो इलेक्ट्रोड पहले हम बना लेते हैं। ये क्या किया, इलेक्ट्रोड, ताकि हाईलाइट रहे, ठीक, इसलिए ऐसा थोड़ा इसको हाईलाइट बनाना है, ठीक है। दिख रहा है ना भाई, आई थिंक एकदम परफेक्ट दिख रहा होगा। अब उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, यहां पर ध्यान देना, ठीक, ये कोई आपका वैद्युत अपघट्य है, सॉल्यूशन भरा है इसमें, ठीक है बच्चों, इसमें कोई विलयन है, इसमें कोई विलयन क्या है, भरा हुआ है, ठीक। अब उसके बाद थोड़ा यहां पर अब समझना बच्चों, मान लेते हैं रसगुल्लों कि ये जो प्लेटों के बीच की भैया दूरी है कितनी है, वो मान लेते हैं कि एक सेंटीमीटर मान लें, एक सेंटीमीटर मान लेते हैं, या फिर कह लें कि एक मीटर मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए। और इसका जो परिच्छेद क्षेत्रफल है वो एक मीटर स्क्वायर मान लीजिए या एक सेंटीमीटर स्क्वायर। हमने बताया ना, अगर सेमी में मान रहे हैं तो दोनों सेमी में ले लीजिए, नहीं तो मीटर में कर रहे हैं तो भैया दोनों मीटर में ले लीजिए, बात एक ही है बच्चों, ठीक। और मान लिया जाए कि इसमें जो भी हमने पदार्थ घोला है, वैद्युत अपघट्य पदार्थ घोला है, उसकी सांद्रता कितनी है, एक मोल है, एक मोल या एक मोलर है, ठीक, एक मोल है। इतनी बात समझ में आ गई बच्चों। अब परिभाषा समझिएगा, एक ये वाले तो एकदम सिंपल सी आपके सामने दिख रही है, हमने लिखा है एकदम सरल शब्दों में, बट एक और परिभाषा बता देते हैं, मान लेते हैं कि ये आपके माइंड में ना रहे तो ये वाली परिभाषा काम आ जाए, हो सकता है आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगे बट वो भी बहुत ही आसान सी है। अभी हमने क्या किया, एक सेल बनाया। अब सेल के अंतर्गत हमको तो ये पता है ना बबुआ कि भाई सेल में घोल होगा और सेल में प्लेटें होती हैं, ये कैथोड है, ये एनोड है, ठीक, मतलब ये एक ऋण प्लेट है, एक धन प्लेट है। ऋण को कैथोड बोलते हैं, धन वाले को एनोड बोलते हैं, ठीक। एनोड पर ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है और कैथोड पर अपचयन अभिक्रिया होती है, ये मालूम होना चाहिए, ठीक है, इतना तो पता सबको होना चाहिए। अब परिभाषा सुनिएगा। परिभाषा ये है कि एक मीटर स्क्वायर परिच्छेद क्षेत्रफल।
वाली तथा एक सेमी की दूरी पर रखे प्लेटों वाले विलयन में एक मोल सांद्रता वाला कोई पदार्थ घोल देने पर विलयन की जो चालकता होती है उसी को कहते हैं मोलर चालकता। नहीं पल्ले पड़ा, बताते हैं। हमने क्या बोला कि एक मीटर स्क्वायर, ठीक, क्षेत्रफल वाली तथा एक सेमी की दूरी पर रखे, ठीक, मतलब एक मिनट, अगर ये सेमी में माना है बबुआ तो इसको भी सेमी में मान लेते हैं, सॉरी ये सेमी स्क्वायर रखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक। आप मीटर अगर जैसे लिख रहे हैं तो भैया दोनों मीटर में लिखेंगे, याद रखना। तो हमने क्या बताया, एक सेंटीमीटर स्क्वायर वाली मतलब परिच्छेद क्षेत्रफल वाली तथा एक सेमी की दूरी पर रखी प्लेटों के, ठीक, विलयन में एक मोल सांद्रता का कोई अगर पदार्थ घोल दिया जाए तो इससे जो विलयन की चालकता होती है वो मोलर चालकता कहलाती है। एकदम आसान सा। या फिर अगर आपको नहीं रास आती है, डोंट वरी बच्चों, आपके सामने एक और नई परिभाषा है, एकदम हलवा है। ये क्या है कि एक मोल वैद्युत अपघट्य वाले विलयन की चालकता को मोलर चालकता कहते हैं। भाई मोलर है तो मोल होना चाहिए, मोल है तो हमने क्या बताया कि एक मोल वैद्युत अपघट्य के विलयन की जो चालकता होती है वो मोलर चालकता। वैद्युत अपघट्य का मतलब जैसे इसमें मान लेते हैं कि हमने घोल दिया है NaCl, ये एक वैद्युत अपघट्य ही तो है, क्योंकि वैद्युत अपघट्य किसे कहते हैं, जिनके जलीय विलयन में धारा प्रवाहित की जा सके और जिनका अपघटन होता है, जैसे NaCl है तो बच्चों अगर यहाँ पे भैया विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो ध्यान देना Na प्लस में टूट जाता है, Cl माइनस में, तो भैया टूट गया ना, ठीक है, टूट जाएगा कि नहीं, बिल्कुल टूट जाएगा। तो इसी का घोल इसमें है। तो हमने ये बताया कि एक सेमी स्क्वायर क्षेत्रफल वाली तथा एक सेमी की दूरी पर रखी प्लेटों के विलयन में एक मोल सांद्रता का कोई पदार्थ घोल दिया जाए तो विलयन की चालकता मोलर चालकता होती है। या तो हमने एकदम सिंपल वाली ये वाली परिभाषा जो बताया कि एक मोल वैद्युत अपघट्य के विलयन की चालकता है ना, एक मोल वैद्युत अपघट्य के जो विलयन की चालकता होगी, कहने का मतलब यह है कोई सेल है उसमें एक मोल घोल दीजिए कोई पदार्थ, कौन सा पदार्थ, वैद्युत अपघट्य होना चाहिए, जैसे ये है, घोल देते हैं तो इससे विलयन में जो भी चालकता उत्पन्न होती है, यानी इसके अंतर्गत जो भी ठीक चालकता का गुण उत्पन्न हो जाता है वही है मोलर चालकता, ठीक। और इसको बात करें बच्चा तो इसे लेमडा एम से दर्शाते हैं, ठीक है, लेमडा एम से दर्शाते हैं। तो ये वाली एकदम आसान रहेगी कि एक मोल वैद्युत अपघट्य वाले विलयन की चालकता मोलर चालकता होती है, ठीक। अब यहाँ पे समझना बच्चों, अब समझिएगा थोड़ा इसको ध्यान से, लिखेंगे तो भैया हो जाता है लेमडा एम बराबर कप्पा यानी विशिष्ट चालकता गुणे एक हजार, कप्पा गुणे एक हजार और नीचे क्या है, एम है।
एम क्या है? सांद्रता है, मोलरता है, मोल है, अभी जो कुछ बताया, ठीक है, यही क्या हो जाता है? फार्मूला। अब सबका मतलब एक बार लिख लेते हैं, क्योंकि भैया ये चीज़ जानना ज़रूरी है बेहद, ठीक, कौन क्या होता है, फिर इसका मात्रक भी देखेंगे। देखिए लेमडा एम क्या है, तो हमने बता दिया ना कि मोलर चालकता, ठीक है। के क्या है? कप्पा, तो विशिष्ट चालकत्व, विशिष्ट चालकत्व है, ठीक है बबुआ, विशिष्ट चालकत्व है। अब उसके बाद नीचे एम क्या है, तो एम को हमने बताया ये मोलरता है, ठीक, इसकी सांद्रता दिया रहेगा, एक मोल, दो मोल, तीन मोल, ऐसे सवाल में जो भी देना होगा न्यूमेरिकल में दिया रहेगा। अब निकालते हैं बबुआ मात्रक, इसका मात्रक ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हम फिर से बोल दे रहे हैं भैया, मात्रक इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका मात्रक सबसे ज़्यादा पूछा जाता है बहुविकल्पी में ही, ठीक। मात्रक इसका मतलब अगर निकालना चाहे तो मात्रक होता है, ठीक, साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मोल, ठीक है, डायरेक्टली लिख देंगे, वैसे इतनी निकाल जगह है नहीं तो लिख भाई, नहीं तो इसको पूरा निकाल कर बताते अभी कैसे पूरा निकालते कि के का क्या होता है, ठीक है। तो इसका होता है साइमन, ठीक, साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मोल, ठीक है ना, मतलब ऐसे साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मोल, ठीक। या फिर यहां पर ध्यान देना बच्चों, हमने बताया ना, या यहां पे साइमन मीटर स्क्वायर प्रति मोल करके रहेगा, यानी जो कुछ माने हैं हमने, जैसे सेमी में मान लिया है तो सेमी रख दिया है, वहां विकल्प जैसा रहेगा आप वैसा काम करेंगे, आपकी मर्जी। कब है, जब आप अपने से लिखेंगे तब आप मीटर लिखिए चाहे सेमी, लेकिन जब विकल्प में आ जाए, बहुविकल्पी में आ जाए, तो भैया मीटर और सेमी जो जैसा देगा वैसे करना, ठीक है। अब या करके इसका एक परिभाषा और लिख सकते हैं भैया, साइमन को हम क्या बोलते चले आए हैं अभी तक, यही तो चल, बोलते चले आए हैं, ohm inverse, ohm inverse semi square प्रति मोल, ठीक है, ये चीज। या फिर बच्चों एक और तरीके से लिख, लिखा जा सकता है, एक और तरीका तो हमने बताया था अभी, क्या बताया है, मोहो, मोहो, ठीक है ना, सेमी स्क्वायर प्रति मोल, ठीक। तो ये इतने मात्रक हो जाएंगे आपके मेन, लेकिन पहला वाला ही है बच्चों, मेन पहला वाला ही है रसगुल्लों, इतना याद रखना। बट हमने बताया ना कि आप इतने तरीकों से लिख सकते हैं, ठीक है ना, आप मतलब इतने तरीकों से लिख सकते हैं, बाकी तो या तो डायरेक्टली कभी कभार करके ऐसे ही पूछ लेता है, याद रखना, इसको ऐसे लिख देगा, ये सब कुछ ऐसे लिखेगा साइमन, फिर ऐसे सेमी स्क्वायर है, सेमी स्क्वायर, उसके बाद ये मोल को ऐसे करके लिख देगा मोल इनवर्स वन। तो इसीलिए बोल रहे हैं ना कि मतलब कैसे भी लिखा जा सकता है, ठीक। प्रति का मतलब ही क्या है भैया, वही चीज इनवर्स के रूप में। तो अब तो भाई आप इतने समझदार तो हैं ही कि क्या सही है क्या गलत है। क्लियर समझ में आया बच्चों? बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है। चलिए इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए। चलिए हो गया एक मिनट भाई। चलिए चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। जैसे मोलर चालकता है, इसी तरह से एक तुल्यांकी चालकता भी पूछा जाता है, ठीक है ना। तो चलिए भैया हम देख लेते हैं तुल्यांकी चालकता को। मोलर चालकता तो हो गया बच्चों, अब आता है तुल्यांकी चालकता, ठीक। देखिए अभी जो कुछ देखा आपने इसके पहले वाले में, जो कुछ भी आपने फिगर में समझा, फिगर में देखा, सेम वही लॉजिक, सेम वही कॉन्सेप्ट इसमें भी अप्लाई होना है। कोई नई चीज, कोई एक्स्ट्रा चीजें इसमें इन्वॉल्व नहीं हुई हैं। अगर है तो कुछ यहां पर अंतर, वो क्या है हम बता रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या अंतर है वही चीज चलिए समझा रहे हैं। अभी तक देखिए इसमें भी वही है कि हम मान लेते हैं इसके बीच की दूरी एक सेंटीमीटर है और इसका क्षेत्रफल एक सेमी स्क्वायर है, ठीक, और इसका एक सेंटीमीटर है। अब की बार इसमें जो एक वैद्युत अपघट्य आप घोल रहे हो वो एक मोल ना होकर के वो एक, एक ग्राम तुल्यांक है, या एक तुल्यांक कह लें, एक ग्राम तुल्यांक। क्यों? क्योंकि अब की बार है तुल्यांकी चालकता, इसके पहले मोल लिया था, वहां पे था मोलर चालकता, बस इतना सा अंतर है बबुआ, ठीक है। तो अब परिभाषा लिखना चाहेंगे तो एक सेमी स्क्वायर क्षेत्रफल वाली तथा एक सेमी की दूरी पर रखे इलेक्ट्रोडों के विलयन में अगर एक ग्राम तुल्यांक का कोई वैद्युत अपघट्य घोल दिया जाए तो इससे विलयन की चालकता तुल्यांक की चालकता कहलाएगी। या फिर हमने बताया ना जो इसके पहले परिभाषा आपने लिखा सेम वही रहेगा, बस एक मोल के स्थान एक ग्राम तुल्यांक लिख दीजिए, यानी एक ग्राम तुल्यांक वैद्युत अपघट्य वाले विलयन को, मतलब ये कोई पात्र है और इसमें आपने एक ग्राम तुल्यांक वाला कोई वैद्युत अपघट्य घोल दिया, लाइक that जैसे बताया ना NaCl, भैया इसकी मात्रा मात्रा कितनी लिया आपने, एक ग्राम तुल्यांक ले लिया, तो एक ग्राम तुल्यांक वाले वैद्युत अपघट्य वाला ये जो विलयन है इसकी चालकता क्या कहलाती है, यही कहलाती है तुल्यांक की चालकता, ठीक है। क्या कहलाती है भैया, तुल्यांक की चालकता। इसे किससे दर्शाते हैं, तो इसे लेमडा ई क्यू से दर्शाते हैं, इक्विवेलेंट। एक मिनट बाबू, हेलो, हाँ भैया, अब अभी हम क्लास ले रहे हैं, ठीक है, यूट्यूब पे। हाँ, समझ में आ गया बबुआ क्या करना है, एकदम सिंपल सा है। अब इसमें अगर हम फार्मूला देखें तो फार्मूला इसमें क्या हो जाएगा, तो इसमें फार्मूला हो जाएगा, ध्यान देना पूरा सेम रहेगा बच्चों, लेमडा अब की बार एम ना लिख के ई क्यू लिखा जाएगा, पूरा फार्मूला यहाँ पर सेम रहेगा, कप्पा गुने एक हजार यहाँ पर भी रहेगा, नीचे अब की बार यहाँ पर नॉर्मलता चलता है या कहीं कहीं ऐसे सी करके लिखा रहेगा, यानी सांद्रता रहेगा, इतना याद रखना, ठीक है। मतलब यहाँ हमारे कहने का ये नीचे चाहे एन लिखें या फिर सी करके लिखा होता है, सीधी सी बात इसका मतलब है ये सांद्रता को बताता है, दिया रहेगा एक मोल दो मोल, ठीक, कुछ भी दिया रहेगा, ठीक है ना, इतना। अब बाकी यहाँ पे मतलब हमने बताया अगर लिखना हो तो लेमडा ई क्यू क्या है, कप्पा क्या है, एन क्या है, तो ये सब कुछ आपको भी हम बता ही दिए हैं। ये है आपका तुल्यांकी चालकता, फिर भी लिख दे रहे हैं तुल्यांकी चालकता। उसके बाद कप्पा क्या है, विशिष्ट चालकत्व, क्या है बच्चों, विशिष्ट चालकत्व। उसके बाद एन क्या है, नॉर्मलता है, ठीक है, यानी सिंपल सी बात बच्चों ये सांद्रता को बताता है, बस इतना जान लो, ठीक है। तो ये इतना हो जाएगा। अब इसके बाद अगर आपको निकालना हो मात्रक, क्योंकि मात्रक बहुत ज़्यादा जरूरी है, हमने बताया ना कि भैया इसमें मात्रक ही सबसे ज़्यादा जरूरी है। मात्रक निकालना चाहेंगे तो मात्रक पूरा सेम होता है। साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मोल वहां था, यहां साइमन सेमी स्क्वायर प्रति तुल्यांक हो जाता है, ठीक है। यानी मात्रक क्या हो जाता है, साइमन सेमी स्क्वायर प्रति तुल्यांक, साइमन सेमी स्क्वायर प्रति तुल्यांक, यही क्या हो जाता है, इसका मात्रक हो जाता है। अगर वैसे लिखें तो इसको इस तरीके से लिखा जाता है जैसे साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मतलब इक्विव, यानी इक्विवेलेंट ही रहता है, ठीक है। या फिर इसको ऐसे करके इसे लिखा जाता है साइमन सेमी स्क्वायर करिए या मीटर स्क्वायर, सेमी स्क्वायर फिर ऐसे करके तुल्यांक इनवर्स वन, तो इस तरीके से लिखा जाता है। मतलब कैसे भी लिख लें, लेकिन ज़्यादातर वहां पर हिंदी वाला होता है, है ना, वहां पर आपको दिखेगा बहुविकल्पी में तो हिंदी वाला दिखेगा। एक मोलर चालकता में साइमन सेमी स्क्वायर प्रति मोल, तुल्यांकी चालकता में साइमन सेमी स्क्वायर प्रति तुलांक, और मोलर चालकता में लेमडा ई क्यू होता है, यहाँ पर लेम सॉरी मोलर चालकता में लेमडा एम होता है, यहाँ पर तुल्यांकी चालकता में लेमडा ई क्यू होता है। बस इतना सा अंतर है बबुआ, और कुछ भी नहीं है। आई बात समझ में? चलिए छाप लीजिए इसको भी।
हो गया भाई। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कोलराउश का नियम। बड़ा ही प्यारा सा टॉपिक और पूरे तीन नंबर वाला टॉपिक है बबुआ, याद रखना। पूरे के पूरे कितने नंबर वाला है, तो ये तीन मार्क वाला क्वेश्चन है, इतना याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको हम बोल देते हैं, ठीक। अगर इसका अनुप्रयोग भी पूछ लेगा तब ये पूरे चार नंबर में बन जाता है, लेकिन अगर केवल पूछ लिया कि कोलराउश का नियम लिखिए तब तीन नंबर, बट पूछ लिया कि कोलराउश का नियम लिखिए तथा इसका एक अनुप्रयोग भी लिखिए, देन ये आपका टॉपिक चार नंबर का बन जाता। और हर साल पूछा जाने वाला टॉपिक है, कोई मतलब इधर उधर वाला टॉपिक नहीं है। अब कोलराउश का नियम समझना बड़ा ही प्यारा सा नियम है। जैसे यहां पर समझिए बबुआ, हमने क्या किया, एक पात्र ले लिया, एक बर्तन ले लिया, ठीक, और इसमें कोई हमने बताया ना कोई वैद्युत अपघट्य इसमें घोल दिया। तो हमने कोई एक वैद्युत अपघट्य मतलब इसमें कोई विलयन है और इसमें जो कुछ भी घोल रहे हैं, ठीक, जो घोल रहे हैं, हमने क्या किया कि इसमें जैसे NaCl, NaCl यानी साल्ट, हमने एक लवण घोल दिया, ठीक है, ध्यान से समझना होगा, ये घोल दिया। अब कोलराउश का नियम बोलता क्या है, यानी कोलराउश जो वैज्ञानिक हैं इन्होंने क्या बताया, इन्होंने ये बताया कि अनंत तनुता पर, ठीक, ये कोई आपका हमने बताया वैद्युत अपघट्य है, तो इन्होंने बताया कि अनंत तनुता पर किसी वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, जैसे ये कोई वैद्युत अपघट्य है तो यही NaCl, इन्होंने ये बताया कि इसकी जो मोलर चालकता होगी, अब मोलर चालकता क्या है अभी देख लिया आपने, इसकी जो मोलर चालकता होगी वो इस, इन्होंने बताया कि इस विलयन में उपस्थित, ठीक, धनायनों तथा ऋणायनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। मतलब ये आप जो भी अभी फरवा, मतलब फार्मूला हम देखेंगे उसी से आप ये नियम लिख सकते हैं। जैसे बताया ना कि NaCl घोल दिया बच्चों, मतलब इसमें Na प्लस टूट जाएगा, Cl माइनस, यानी ये आयन इसमें समझो ऐसे टहल रहे हैं, Na प्लस है आपका Cl माइनस में है, फिर इसके बाद कहीं Na प्लस में है Cl माइनस में, तो इस तरह से, ठीक, हमने NaCl घोल दिया। अब इन्होंने ये बताया कि अनंत तनुता पर किसी वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, चलिए समझते हैं। इन्होंने बताया कि अनंत तनुता पर, तो भैया हमने क्या किया यहाँ पर, अनंत, एक मिनट थोड़ा छोटा हो जा रहा है, अनंत तनुता पर इनफाइनाइट लगा दिया, अनंत हो गया। अनंत तनुता पर किसी वैद्युत अपघट्य की, वैद्युत अपघट्य क्या है, NaCl है। तो इन्होंने बताया वैद्युत अपघट्य की जो मोलर चालकता है, और वैद्युत अपघट्य क्या है, NaCl। तो वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता कह रहा है कि इस विलयन में उपस्थित, विलयन में उपस्थित धनायनों, ठीक, यानी इस विलयन में क्या है, उपस्थित जो भी धनायन है, जैसे NaC plus में है, तथा ऋणायनों, यानी इसमें और क्या है, ऋणायन है, यानी Cl minus है, तो ऋणायनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। तो अब तो समझ में आ गया ना, कोलराउश का नियम इस चैप्टर में बड़ा ही सिंपल सा नियम है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। तो यही तो कुछ कह रहा है। आप यहां पर एम भी लिख देंगे बच्चों, एम, एक मिनट, एम, यहाँ पे लेमडा एम, ताकि ये दर्शाता रहे, ठीक है ना। तो यही इसका नियम हो जाएगा, ठीक। इन्होंने क्या बताया कि किसी, मतलब अनंत तनुता पर किसी वैद्युत अपघट्य की जो मोलर चालकता होती है, इस विलयन में उपस्थित धनायनों तथा ऋणायनों के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। हो गया, ठीक है। जैसे आर करके अथवा करके, जैसे हम मान लेते हैं कि कोई इसमें और पदार्थ घोल दिया, जैसे C H three C double O H ये घोल दिया। अगर इसका निकालना हो अनंत तनुता पर तो कैसे निकालेंगे, तो ध्यान देना, यहां पर अगर इसको निकालना है तो बबुआ याद रखना आपका जैसे H वाला तो प्लस में हो जाएगा, ठीक, यहाँ पे M लिखने के बाद ये H वाला प्लस में हो जाएगा। अब उसके बाद आपका, ठीक, यानी C H three C double O जो है ये माइनस में टूट जाएगा। तो कहने का मतलब अगर आप देखें तो ये भी तो क्या है, वही चीज है। तो कोई भी एग्जाम्पल आप ले लेंगे बच्चों तो ये क्या है, कोलराउश के नियम का पालन करेगा, ठीक। किसके लिए, वैद्युत अपघट्य के लिए है, कभी कभार पूछता है, तो ये वैद्युत अनपघट्य के लिए लागू नहीं होगा, वैद्युत अपघट्य के लिए। तो परिभाषा समझ में आ गया ना। अब चलिए लिखते हैं, लिखेंगे यही कोलराउश के नियम के अनुसार अनंत तनुता पर किसी वैद्युत अपघट्य की जो मोलर चालकता होती है वो विलयन में उपस्थित धनायनों तथा ऋणायनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है, जो अभी आपने यहां पर देखा। इसमें कुछ हमने किया नहीं किया बच्चों, कुछ नया चीज आपको इन्वॉल्व मिला नहीं मिला, जो कुछ परिभाषा बोल रहा है सेम कॉन्सेप्ट पर हमने अपना काम कर दिया, ठीक है ना। अपना ज़्यादा दिमाग चलाने की ज़रूरत नहीं है कि आप एक्स्ट्रा सोचो, इतना उधर उधर का दिमाग लगाओ, कोई मतलब नहीं है बच्चों, इतना याद रखना, ठीक है भैया। चलिए इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, फिर इसका अनुप्रयोग देखते हैं।
हो गया। चलिए बच्चों, अब इसका हम अनुप्रयोग देख लेते हैं कोलराउश के नियम का। चलिए भाई, अनु मतलब कोलराउश के नियम का अनुप्रयोग का मतलब कोलराउश का नियम किसके लिए उपयोग, मतलब किसके लिए भैया ये प्रयोग में लाया जाता है। तो बच्चों इसमें दो प्रमुख हैं, एक वैद्युत मतलब जो दुर्बल वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता ज्ञात करने के लिए, जैसा कि अभी नीचे वाला देखा था, मतलब उसमें एस टी का में C S three C double O H देखा, उसको निकालने के लिए। और दूसरा एक होता है वियोजन की कोटि। तो भैया हम केवल एक ही देखेंगे यहाँ पर, एक ही एग्जाम में पूछा जाता है, तो अगर पूछ लिया जाए अनुप्रयोग में तो आप लिख लेना कि वियोजन की कोटि ज्ञात करने में, यानी इस नियम का, कोलराउश के नियम का प्रयोग होता है। अब वियोजन की कोटि कैसे ज्ञात करते हैं, कुछ नहीं है, समझना है। किसी सांद्रता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता तथा अनंत तनुता पर किस वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता के अनुपात को ही कहते हैं वियोजन की कोटि। तो इसको हम थोड़ा हिंदी में लिखेंगे एक बार, परिभाषा मतलब लिखेंगे वियोजन की कोटि। वियोजन की कोटि बराबर क्या कह रहा है, किसी सांद्रता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, तो लिखेंगे किसी सांद्रता पर, किसी सांद्रता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, किसी सांद्रता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता तथा, तथा भैया किस पे, अनंत तनुता पर, अनंत तनुता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, वैद्युत अपघट्य, अपघट्य की मोलर चालकता का ये जो अनुपात होता है, जो हमने अनुपात लगा दिया है, यही अनुपात कहलाता है बच्चों क्या, वियोजन की कोटि। इसी अनुपात को कहते हैं मतलब वियोजन की कोटि, ठीक है ना। मतलब ये जो हमने लिखा है फार्मूला आपके सामने, इत्तू सा यानी इतना लंबा वाला, यही क्या होता है, इसी से ज्ञात करते हैं वियोजन की कोटि। अब वियोजन की कोटि के बराबर अगर हम वैसे इसको फार्मूला लिखें, कहाँ पर जगह है तो थोड़ा ऊपर लिख दे रहे हैं बच्चों, ये तो है ही, ऊपर लिख दे रहे हैं भैया, यहाँ पर, यहाँ पर लिख दे रहे हैं। तो वियोजन की कोटि को अल्फा से दर्शाते हैं। अल्फा बराबर कह रहा है किसी सांद्रता पर, तो भैया किसी सांद्रता के लिए कह रहा है तो सी लिख दिया, लेमडा सी। और उसके बाद यहाँ पे किसी सांद्रता पर कह रहा है वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता, तथा कह रहा है कि अनंत तनुता पर, यानी अनंत तनुता पर वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता का जो रेशियो होता है, का जो अनुपात होता है, यही अनुपात कहलाता है वियोजन की कोटि, यानी इस फार्मूले से ही हम वियोजन की कोटि, ठीक है ना। किसी सांद्रता पर वैद्युत अपघट्य की चालकता तो ये है ऊपर वाली, नीचे अनंत सांद्रता पर है तो ये भी है, ठीक। तो इस मतलब कोलराउश के नियम के से हम क्या कर सकते हैं, वियोजन की कोटि ज्ञात कर सकते हैं, और इसकी मदद से दुर्बल वैद्युत अपघट्य की मोलर चालकता भी निकाली जाती है, बता दे रहे हैं। चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए, हो गया बच्चों। चलिए अब देखते हैं भाई आगे। अब आ गया आपका फैराडे का वैद्युत अपघटन का नियम, बड़ा ही प्यारा सा टॉपिक है भैया, ठीक। फैराडे का वैद्युत अपघटन का नियम, ठीक, यानी वैद्युत सेल से संबंधित फैराडे जी ने, ठीक, यानी जिसका नाम भाई माइकल फैराडे है, इन्होंने वैद्युत अपघटन संबंधी एक नियम प्रस्तुत किया, ठीक है, जो क्या सेल पर आधारित था, और उसमें इन्होंने दो नियम बताया, प्रथम नियम, दूसरा नियम। कभी कभार प्रथम नियम अलग से पूछ लेता है दो नंबर में, ठीक है, और द्वितीय नियम अलग से पूछ लेता है, बट अगर दोनों पूछ लेगा साथ में तो वो क्वेश्चन तीन नंबर का बन जाता है या मे बी चार नंबर का, ठीक। तो फैराडे जी ने वैद्युत अपघटन संबंधी दो नियम इन्होंने प्रस्तुत किया। पहली चीज इन्होंने ये बताया, जैसे भी समझिएगा, कोई भी हम ले ले रहे हैं पात्र, अभी हमने क्या बताया बच्चों कि कोई पात्र है तो भैया इसमें कैथोड और एनोड दो छड़े हैं, ठीक है, इसमें क्या है, कैथोड और एनोड, या एक पे माइनस एक पे प्लस, दो छड़े हैं, ठीक है। ये इसमें वैद्युत अपघट्य है, मान लेते हैं कोई घोल है विलयन का, ठीक है ना, सॉल्यूशन है, विलयन है। अब देखिए ये नियम, पहला नियम क्या कहता है, ध्यान से समझना, रटना नहीं बच्चों। इस नियम के अनुसार प्रथम नियम जो कहता है, किसी वैद्युत अपघटन में प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर, अब वैद्युत अपघटन क्या है भाई, वैद्युत अपघट्य में तो बता दिया ऐसा पदार्थ जिसके जलीय विलयन में बच्चों धारा बह सके, लाइक that हमने बता दिया ना, जैसे KCl हो गया, NaCl हो गया, HCl हो गया, H2SO4 हो गया, ये सबके सब बच्चों वैद्युत अपघट्य हैं। यानी अगर इनके जलीय विलयन में धारा प्रवाहित करोगे तो ये आयनों में टूट जाते हैं, ठीक। अब जब आयनों में जो टूट जाते हैं, इसी घटना को ही वैद्युत अपघटन कहते हैं। जैसे इसमें मान लेते हैं नमक का घोल है, NaCl का घोल है, अब जैसे ही इसमें धारा प्रवाहित करेंगे तो वैद्युत अपघटन होगा। अब वैद्युत अपघटन के दौरान बच्चों इसमें से हमने बताया जैसे NaCl है तो Na अलग हो जाएगा, Cl अलग, तो इसमें ये आयन मुक्त हो गए। अब ये आयन क्या हो जाएंगे भैया, ये इलेक्ट्रोड पर, ठीक है, मतलब ये इलेक्ट्रोड पर जो जैसे भाई इलेक्ट्रोड की तरफ भागते हैं, ये हमको पता है कि जो कैथोड है उस पर माइनस चार्ज होता है तो वो धनावेश को अपनी तरफ खींचेगा, और उसके बाद एनोड है उस पर प्लस होता है तो वो माइनस वाले को अपनी तरफ खींचता है, तभी तो उसका भाई कम, मतलब वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट होगा सर्कल। तो यही चीज होता है कि पहला नियम ये बोलता है कि इस नियम के अनुसार वैद्युत अपघटन में कह रहा है प्रत्येक इलेक्ट्रोड पर मुक्त होने वाली पदार्थ की जो मात्रा होती है वो विलयन में प्रवाहित धारा के परिणाम के समानुपाती होती है। मतलब जैसे हम मान लेते हैं कि इसमें कोई पदार्थ की मात्रा W मुक्त हुई है, तो ये कह रहा है कि ये जो मात्रा होती है इसमें उपस्थित जो आवेश होता है, यानी भाई धारा के अनु कह रहा है कि धारा का परिणाम का मतलब क्या होता है, मतलब धारा का परिमाण, परिणाम नहीं परिमाण, तो वो यानी आवेश को कहा जाता है, तो वो आवेश के समानुपाती होता है। यही पहला नियम है। समझ में आया कुछ? इन्होंने ये बताया कि वैद्युत अपघटन के दौरान, यानी जब इसमें धारा प्रवाहित करेंगे वैद्युत अपघटन होगा, वैद्युत अपघटन के दौरान मुक्त हुई पदार्थ की जो मात्रा होती है, सिंपल सी बात कर लें, वो आवेश के समानुपाती होती है, पहला नियम। तो कहने का मतलब बच्चों, जैसे यहां पर लिख दिया कि W बराबर ये, सॉरी W ये अनुक्रमानुपाती होता है किसके, आवेश की मात्रा के, ठीक है, ये इसके होता है। अब इसको अगर थोड़ा लिखना चाहेंगे बच्चों तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, W बराबर, जब बराबर हटाएंगे तो कुछ ना कुछ नियतांक के रूप में होगा, तो वहां यहां पर आ जाता है Z, ठीक, ये इतना हो जाएगा, ठीक है। या फिर इसी को लिखना चाहेंगे बच्चों तो इसको सही तरीके से लिख सकते हैं, W बराबर, भाई ये Z तो है ही, अब Q बराबर I into T, physics के अंतर्गत आपने पढ़ा है तो भैया I into T, तो W बराबर Z I T, Z into I into T, यही क्या हो जाता है नियम, ठीक है ना। लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, चूंकि भैया Q बराबर I into क्या है, T के है, ठीक है ना, I into T के है, तो यहीं से ये W बराबर भाई I into T लिख दिया, तो ये आपका हो जाएगा Z I T। इस पे भी छोटे छोटे कभी कभार न्यूमेरिकल बन जाते हैं। तो ये तो रहा बच्चों पहला नियम। अब दूसरा नियम बच्चों क्या है, द्वितीय नियम में ध्यान देना भैया। इस नियम के अनुसार, दूसरा नियम गौर से सुनिएगा कि जब विद्युत धारा की समान मात्रा को विभिन्न वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित करते हैं तो इलेक्ट्रोडों पर मुक्त होने वाली जो पदार्थ की मात्रा जो भी ये निकाला, तो उनकी जो मात्राएं हैं वो तुल्यांकी द्रव्यमानों के समानुपाती होती हैं, ठीक है। कहने का मतलब अब की बार कई सेल को सीरीज कर दिया जाए, जैसे हम क्या कर रहे हैं अब की बार यहां पर कई सेल इस तरह से, ठीक, जैसे दो सेल हम मान लेते हैं सीरीज कर दे रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर हमको पता है भैया कैथोड एनोड है, इसमें भी कैथोड एनोड है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे है, हमने किया क्या, जैसे इसमें अब मान लेते हैं जैसे इसमें बच्चों NaCl का घोल भरा है, इसमें H2SO4 का घोल भरा है, दोनों अलग अलग वैद्युत अपघट्य हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक तार है, आपको दिख रहा है कि जब हम क्या करते हैं वैद्युत धारा की समान मात्रा, ठीक, समान मात्रा वो भी समान समय के लिए, ठीक है ना, जब वैद्युत धारा की समान मात्रा को हम विभिन्न वैद्युत अपघट्य में क्या करते हैं, प्रवाहित करते हैं। जैसे ये अलग अलग है भैया, तो हमने अलग अलग वैद्युत अपघट्य में क्या कर दिया, प्रवाहित कर दिया। तो क्या कह रहा है, इलेक्ट्रोडों पर मुक्त होने वाली पदार्थ की मात्रा, यानी इन इलेक्ट्रोडों पर जो पदार्थ की मात्राएं उत्पन्न होंगी उनका जो अनुपात होता है बच्चों वो क्या होता है, तुल्यांकी द्रव्यमान के अनुपात के बराबर होता है। कहने का मतलब सीधी सी बात है भैया कि इसमें जैसे पदार्थ की मात्रा है, ठीक है, यानी ये क्या है, समानुपाती हो जाता है किसके, E1, यानी W1 E1 के। इसी तरह से अगर W2 है तो ये E2 है, ठीक है। तो इनका अगर रेशियो निकालना हो तो बच्चों W1 अपान W2 बराबर क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा E1 अपान E2, यही हो जाएगा, इसमें और कुछ भी नहीं होगा, ठीक। क्योंकि भैया अगर बराबर रखेंगे भैया दोनों में जेड रखेंगे तो ये तो अपने आप ऐसे भी कट जाएगा। तो यही बच्चों क्या हो जाता है, यही आपका यानी द्वितीय नियम हो जाता है, ठीक। यानी द्वितीय नियम ये कहता है कि इस नियम के अनुसार यदि समान वैद्युत धारा समान समय के लिए विभिन्न या भिन्न भिन्न प्रकार के वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित की जाए तो इलेक्ट्रोडों पर उत्पन्न हुई पदार्थ की जो मात्राएं हैं वो क्या है, तुल्यांकी द्रव्यमानों के समानुपाती होती हैं। जैसे ये चीज़ आपने देखी है, तो इनका रेशियो जैसे निकालना हो तो ये, तो इस पे भी कभी कभार मतलब न्यूमेरिकल बन जाता है छोटा सा, ठीक है ना। तो समझ में आ गया फैराडे का वैद्युत अपघटन का नियम क्या कहता है। बड़ा ही प्यारा सा नियम है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। चलिए भैया इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया बच्चों। चलिए अब देखते हैं आगे, अब आगे देखते हैं आगे क्या है। मानक इलेक्ट्रोड विभव किसे कहते हैं और इलेक्ट्रोड विभव तथा मानक इलेक्ट्रोड विभव में संबंध निकालना है। यह भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बबुआ, इतना याद रखना, ठीक है। मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है बहुत ज्यादा पूछा जाता है। चलिए समझते हैं इसको भी बिना किसी देरी के। देखिए इसमें हमने क्या किया भैया, एक हम अर्ध सेल बना लेते हैं, वैद्युत रासायनिक सेल। इसमें और हमने क्या किया, जैसे बता दिया ना बबुआ, यहां पर क्या है, दो प्लेटें हमने ले लिया, ठीक, दो इलेक्ट्रोड हैं, एक कैथोड है तो एक एनोड है। हमको मालूम है कि भैया कैथोड पे माइनस एनोड पे प्लस चार्ज होता है। और इसमें क्या है, विलयन में मान लेते हैं सोल, मतलब इसमें विलयन है, कोई सॉल्यूशन है, ठीक है ना।
कोई बच्चों सॉल्यूशन इसमें भरा हुआ है। अब देखिएगा, अब परिभाषा सुनिएगा, ठीक है ना, बहुत ज्यादा मतलब मुश्किल नहीं है। पहले इलेक्ट्रोड विभव समझ लीजिए, फिर मानक इलेक्ट्रोड विभव समझेंगे। क्या होता है कि जब किसी धातु की छड़ को उसी के लवण के विलयन में डुबोते हैं तो विलयन तथा धातु की छड़ के बीच एक विभव स्थापित हो जाता है। इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोड विभव, या फिर डायरेक्टली कह लें कि भैया इलेक्ट्रोड पर उत्पन्न होने वाले विभव को इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। लिखते चलिएगा, ठीक। हमने क्या बताया, जब किसी धातु की छड़ को, जैसे मान लेते हैं कि भैया यहां पर क्या है, ये जिंक की छड़ है और इसमें विलयन भी भरा है किसका, Z N S O four का। तो हमने क्या बताया कि जब किसी धातु की छड़ को उसके लवण के विलयन में डुबोया जाता है तो ठीक इस धातु की जो छड़ है इसके तथा विलयन के मध्य एक विभवांतर या एक विभव स्थापित हो जाता है। इसी विभव को कहा जाता है बच्चों इलेक्ट्रोड विभव। बट यहां पर हमको पढ़ना है मानक इलेक्ट्रोड विभव, ठीक। इलेक्ट्रोड विभव भी जरूरी है, मान लेते हैं अगर पूछ लिया तो आप लिख सकते हैं ना कि जब किसी धातु की छड़ को उसी के लवण के विलयन में डुबो देते हैं तो धातु की छड़ और मतलब विलयन के बीच एक विभव उत्पन्न हो जाता है जिसको कहते हैं इलेक्ट्रोड विभव। अब यहां पर है बच्चों मानक। अब मानक इलेक्ट्रोड विभव में कुछ कंडीशन होती है, बाकी परिभाषा सेम है। अब मानक इलेक्ट्रोड विभव के लिए कंडीशन ये हो जाएगा, अब की बार भैया 25 अंश सेल्सियस ताप हो जाएगा, ठीक है ना, यानी 25 अंश सेल्सियस ताप, और उसके बाद एक वायुमंडल दाब, एक एटीएम, एक वायुमंडल दाब हो जाएगा। और उसके अलावा भैया अब की बार इसमें जैसे ये विलयन में ये चीज है वैद्युत अपघट, मान लेते हैं कि इसकी सांद्रता क्या है, एक मोलर है या एक मोल है, बस। अब सुनिएगा बबुआ कि क्या हो जाएगा कि अब ध्यान से समझना, जब किसी धातु की छड़ को 25 अंश सेल्सियस ताप तथा एक वायुमंडल दाब पर एक मोलर सांद्रता वाले विलयन में डुबोया जाता है तो धातु की छड़ और विलयन के बीच जो विभव स्थापित होता है उसी को कहते हैं मानक इलेक्ट्रोड विभव। आई बात समझ में भैया? मानक इलेक्ट्रोड विभव समझ में आ गया ना? हमने क्या बोला कि जब किसी धातु की छड़ को, ठीक, जब किसी धातु की छड़ को 25 अंश सेल्सियस ताप तथा एक वायुमंडल दाब पर एक मोलर सांद्रता वाले विलयन में डुबो दिया जाए तब धातु की क्षण और विलयन के बीच में जो विभव स्थापित होगा वो होता है मानक इलेक्ट्रोड विभव। ठीक, आई बात समझ में भैया? इसको ई नॉट से दर्शाया जाता है। तो अब हम क्या लिखेंगे कि इलेक्ट्रोड विभव तथा मानक इलेक्ट्रोड विभव के बीच में क्या संबंध होता है। तो हमने आपको अच्छे से बताया है भैया, आपने पढ़ा भी होगा नेर्नस्ट समीकरण वही होता है, और हमने भी पढ़ाया है कि ई बराबर ई नॉट माइनस दो दशमलव तीन जीरो तीन R T upon N F, फिर लॉग बेस टेन, ठीक, वन अपान यहाँ पे एम एन पे आयन, ठीक है, यानी धातु एन की सांद्रता। इसके बारे में अभी डीपली नहीं जाना, ये केवल संबंध आपको बता रहे हैं बच्चों। बाकी भैया निर्णय समीकरण अभी आगे हम अलग से देखेंगे, ठीक है ना। तो अभी केवल इतना जानिए। तो ये हो जाता है मानक इलेक्ट्रोड विभव और इलेक्ट्रोड विभव तथा मानक। मानक वाला ये ई नॉट है, ये ई क्या है, इलेक्ट्रोड विभव है, ये मानक इलेक्ट्रोड विभव, ठीक। आर क्या है, टी क्या है, एन क्या है, एफ क्या है, हम आगे बता रहे हैं, ठीक है ना, इसको अलग से ही देखेंगे। चलिए बच्चों इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, हो गया बबुआ। चलिए अब आगे देखते हैं बच्चों, आगे वैद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहते हैं, ठीक है, वैद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहते हैं और इसके प्रमुख लक्षण आपको लिख लेना है, ठीक है ना, प्रमुख लक्षण लिखना है। तो देखिए वैद्युत रासायनिक श्रेणी ये भी काफी ज्यादा पूछा जाता है। एक मिनट भाई, कौन परेशान कर रहा है फोन करके, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। चलिए वैद्युत रासायनिक श्रेणी ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये भी बच्चों आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि वैद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहा जाता है, इसके अभिलक्षण या गुण या इसकी विशेषताएं कैसे भी करके पूछता है, ठीक है ना। अब देखिए ना, किसी भी मतलब कोई धातु हो या अधातु, तो धात्विक तथा अधात्विक तत्वों को, ठीक, उनके इलेक्ट्रोड विभव में क्रम से रखने पर, यानी उनको एक सिस्टम से अगर रख दिया जाए तो एक श्रेणी बन जाती है। उसी श्रेणी को कहा जाता है वैद्युत रासायनिक श्रेणी, यानी उनमें उनका मानक इलेक्ट्रोड विभव घटता और बढ़ता क्रम होता है, तो वो जो श्रेणी बनती है उसी को कहा जाता है वैद्युत रासायनिक श्रेणी। जैसे यहां पर समझिएगा, वैद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन प्रमुख होता है और हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रोड विभव करके चलता है ये जीरो चलता है, ठीक, ये नहीं इसका क्या होता है, शून्य होता है, ठीक। अब इसके ऊपर अगर हम जाएंगे, जैसे इसके ऊपर है, जैसे आपका हो गया एक M N C O A U, फिर उसके बाद जैसे ए जी, ये सब चलता है, ठीक। थोड़ा ऊपर से लिख लेते हैं, भैया जैसे हो गया M N C O A U A G, ये हाइड्रोजन से अगर ऊपर हैं तो जो इसमें हाइड्रोजन के ऊपर होता है वो इससे अधिक प्रबल होता है, और इसके नीचे जैसे है तो इसके जैसे मान लेते हैं कि इसके नीचे है जैसे एफ ई है, सी आर है, ठीक है, अब उसके बाद जैसे सी यू है, तो ये इसके नीचे है, तो ये क्या हो जाएगा भैया, इनका इनकी प्रबलता हाइड्रोजन से कम होगी। कहने का मतलब इसमें यह है, वैद्युत रासायनिक श्रेणी में यह चलता है कि जो तत्व जिस तत्व के ऊपर स्थित होता है वो उससे अधिक प्रबल होता है और उसको क्या करता है, उसके विलयन से विस्थापित कर देता है, ठीक है ना। और जो मतलब जिस तत्व के नीचे होता है उससे कम मतलब ताकतवर होता है, कम मतलब जैसे वो क्या कहते हैं प्रबल होता है, ठीक है ना। ये चीज ध्यान देना। तो परिभाषा तो समझ में आ गया ना कि धात्विक व आधात्विक तत्वों को उनके मानक इलेक्ट्रोड विभव के क्रम में रखने से जो श्रेणी बन जाती है उसी श्रेणी को कहा जाता है बच्चों वैद्युत रासायनिक श्रेणी या सक्रियता श्रेणी कहा जाता है। हमने बताया ना कि इसमें हाइड्रोजन को लेकर चलते हैं तो इसका शून्य होता है, ठीक है, और इसके ऊपर जो हो जाएंगे भैया ये हाइड्रोजन से प्रबल होते हैं, ठीक, और जो नीचे होते हैं हाइड्रोजन से दुर्बल होते हैं। तो ये आपका वैद्युत रासायनिक श्रेणी सेम इसी तरीके का होता है, ठीक है। अब उसके बाद जैसे इसमें कभी कभार एक क्वेश्चन पूछता है कि क्या कारण है कि लोहे की कील को, ठीक है, कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोने पर उस पर क्या होता है, कॉपर चढ़ जाता है, मतलब ये कॉपर, तो ध्यान देना होता क्या है, तो ये क्या करेगा भैया, इसको विस्थापित कर देगा। क्यों? क्योंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में अगर देखा जाए तो जो Fe है सी यू के ऊपर स्थित है, है ना भाई, इसके ऊपर तो है ही, तो ये बढ़ती हुई ऐसे ऊपर चली जाती है, तो इसका मतलब है Fe इसका स्थान ले लेगा और उसके बाद कॉपर को बाहर फेंक देगा। ये पूछा जाता है, बहुत साल पूछा गया है, आप पेपर उठाओगे तो ऐसे आता है कि क्या कारण है कि लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोने पर उस पर कॉपर यानी जस्ता चढ़ जाता है, ठीक। तो ये चीज ध्यान देना, ऐसा क्यों होता है, तो आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि वैद्युत रासायनिक श्रेणी में Fe Cu के ऊपर स्थित होता है, इसलिए या इससे अधिक प्रबल होगा और इसके विलयन से विस्थापित कर देता है। तो अब I think आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। चलिए इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, फिर इसके हम अभिलक्षण देख लेते हैं, ठीक है ना। चलिए भैया, वैद्युत रासायनिक श्रेणी के अभिलक्षण या गुण, तो ध्यान देना। पहली चीज, जो धातु, ठीक है, में नहीं रहेगा, जो धातु हाइड्रोजन की अपेक्षा प्रबल अपचायक हुए उनको वैद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन के ऊपर स्थान दिया गया। अभी दिखाया आपको ना, अभी आपको तो दिखाया है ना भैया, ठीक। दूसरी चीज, जो धातु हाइड्रोजन से दुर्बल अपचायक हैं उन्हें हाइड्रोजन के नीचे स्थान दिया गया है, तो ये भी बताया कि जो दुर्बल है वो नीचे स्थान दिया गया है। तीसरी चीज, इस श्रेणी में हाइड्रोजन का जो मानक अपचयन विभव होता है वो शून्य वोल्ट होता है, अभी बताया आपका।
भी शून्य होता है हाइड्रोजन का। तीसरी चीज, इस श्रेणी में प्रबल जो धातु होता है दुर्बल धातु को उसके विलयन से क्या कर देता है, विस्थापित कर देता है। अभी जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू हमसे हमने समझाया। तो ये वैद्युत रासायनिक श्रेणी के अभिलक्षण या वैद्युत रासायनिक श्रेणी की विशेषताएं हो जाती हैं, ठीक है ना। चलिए इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। हो गया बबुआ, चलिए आगे देखते हैं। ईंधन सेल क्या है भाई, ठीक है, ईंधन सेल किसे कहते हैं? ये नया नया इन्वॉल्व हुआ है तो इंपॉर्टेंट है और आया भी है, 2024 में ही पूछा था। ईंधन सेल क्या होता है, ठीक, और इसका इसके लाभ भी पूछ लेता है कभी कभार। देखिए ईंधन सेल है क्या, ठीक है, देखिए भैया ईंधन सेल जो होता है इसका उपयोग अक्सर क्या होता है, जो भी जेट होते हैं, विमान होते हैं, अंतरिक्ष में किया जाता है। तो वहां पे अंतरिक्ष में डीजल पेट्रोल आप टांग कर जाओगे नहीं, तो वहां पर जो फ्यूल होता है गैस को के रूप में होगा। तो वहां पर जो ईंधन होता है, इस्तेमाल होता है, उसका नाम है कि ठीक, मतलब ईंधन सेल। वहां पर जो भी होता है वो ईंधन सेल के माध्यम से ही ऊर्जा दिया जाता है। जैसे भाई जो पहले गया था अपोलो, क्या उसका नाम था, ठीक, 11 ऐसा था ना, तो उसमें इस्तेमाल हुआ था। तो ईंधन सेल एक ऐसा सेल है जिसमें दहन ऊर्जा को सीधे ही वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर दिया जाता है। और इसमें एक चीज ध्यान देना भैया, इसमें ऐसा सिस्टम होता है कि लगातार यानी ऊर्जा मिलती रहे यंत्र को, और इसमें बाह्य स्रोत से लगातार फ्यूल उसको दिया जाता रहता है। कहने का मतलब एनर्जी इसमें नष्ट होती ही नहीं है। तो ये होता है ईंधन सेल, ठीक है। लिखना चाहेंगे तो आप लिख भी सकते हैं। कैसे लिखेंगे भैया, हमने तो बता दिया क्या है। अगर आपको लिखना है तो ऐसे सेल जिसमें देखिए दहन ऊर्जा को सीधे ही वैद्युत ऊर्जा में बदल दिया जाता है उसे ईंधन सेल कहते हैं। और इन सेलों को मतलब इस प्रकार से बना जाता, मतलब बनाया जाता है भैया कि इसमें ईंधन की आपूर्ति लगातार होती रहे, अभी बताया ना, ठीक है, जिससे क्या होता है कि भैया विद्युत धारा निरंतर प्राप्त होती रहे। अतः इन सेलों में ईंधन को सेल के अंदर नहीं रखा जाता, बल्कि बाह्य स्रोतों की सहायता से ही ईंधन की आपूर्ति कराई जाती है, ठीक है ना। अब इसके लाभ देख लेते हैं। पहला है, इनमें ईंधन की सतत, सतत का मतलब लगातार, ठीक है ना, इनमें ईंधन की सतत आपूर्ति होने के कारण यह सेल कभी मृत नहीं होते, यानी हमने बताया ना कि ये डिस्चार्ज नहीं होते हैं, मतलब पूरी, पूरी तरह से ये खत्म नहीं होते हैं। अगला है कि इनकी कार्य क्षमता अन्य ऊर्जा संयंत्र की अपेक्षा अधिक होती है, ठीक, नहीं तो भैया इतने इतने टाइम तक वो वहां पर जेट विमान पड़ा रहता है, कैसे काम चलेगा, ठीक है ना, रोज थोड़ी आप वहां पहुंचा पहुंचा रहे हो, ठीक। तो वहां पर क्या है, ईंधन सेल लगातार उसको प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। तो ये छोटा सा टॉपिक है, ईंधन सेल क्या है, इसके लाभ, स्क्रीनशॉट कर लीजिए।
हो गया ना। चलिए अब चलते हैं आगे। अगला है नेर्नस्ट समीकरण क्या है। तो नेर्नस्ट समीकरण तो अभी आपने इस भैया इसकी एक झलक देख ही लिया, नेर्नस्ट समीकरण की एक झलक आपने देख लिया। तो देखिए नेर्नस्ट समीकरण क्या है, इलेक्ट्रोड विभव तथा विलयन के सांद्रण के बीच संबंध को बताने वाला एक समीकरण होता है, उसी समीकरण को नेर्नस्ट कहा जाता है। खोज किया था नेर्नस्ट नामक वैज्ञानिक ने, इसलिए नाम रख दिया है। अब इन्होंने ये बताया कि भैया नेर्नस्ट समीकरण मतलब नेर्नस्ट के अनुसार किसी ताप पर धातु इलेक्ट्रोड के विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव तथा विलयन में धातु आयन की सांद्रता के बीच में निम्नलिखित संबंध होता है। अब वो संबंध क्या होता है, तो वो संबंध होता है E बराबर क्या होता है, ई नॉट माइनस दो दशमलव तीन जीरो तीन R T अपान एन एफ, फिर उसके बाद log base ten one upon M N पे ये प्लस आयन रहेगा। ठीक है, तो ये हो जाता है बबुआ आपका नेर्नस्ट समीकरण, या कहीं कहीं नर्स्ट समीकरण ऐसे लिखा होता है। ठीक है, अब एक चीज ध्यान देना बच्चों, या करके हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या इसको एक और तरीके से। अगर बच्चों आर का मान रख दे, आर क्या है, गैस नियतांक है, ठीक है, स्थिरांक है, टी क्या है, परम ताप है, ठीक, एन क्या है, तो भैया यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, एफ क्या है, फैराडे नियतांक है। अगर सबका मान रख दिया, फैराडे नियतांक कितना होता है, छियानवे हजार पाँच सौ, कितना होता है, छियानवे हजार पाँच सौ इसका मान होता है। अगर हम इसमें सब मान रख दें बच्चों तो ये फार्मूला कुछ आपका इस तरह से बन जाता है, ई बराबर ई नॉट माइनस का जीरो दशमलव जीरो पाँच नौ एक बटे एन। अब एन बराबर अक्सर दो ही रखा जाता है यहाँ पर, into log base ten one upon यहाँ पे एम एन पे प्लस आयन। ठीक, तो ये क्या हो जाता है आपका इस तरह से। अब ये वाला आसान इसलिए हो जाता है बच्चों ताकि अगर इस पे जो न्यूमेरिकल पूछता है डायरेक्टली इतना रख दो, अब सब में पता चले अलग से आर का मान रखो भाई, टी का मान रखो, फिर एफ का मान रखो, तो सब मान अलग अलग रखेंगे तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हालांकि सब मान वहां पर दिया रहेगा, बट आपको इतना ज़्यादा नहीं घबराना भैया। अब इसके सैम्बल समझ लेते हैं बच्चों, हर एक चीज़ का सैम्बल क्या है, सबका मतलब जानना भी बेहद ज़रूरी कि बच्चों यहाँ पर ई क्या है, ई नॉट क्या है, ठीक, आर क्या है, टी क्या है, एन क्या है, एफ क्या है, ठीक, एम एन प्लस क्या है। देखिए बच्चों, ई क्या है, सेल का इलेक्ट्रोड विभव। ई क्या है बच्चों, तो इलेक्ट्रोड विभव है, ठीक। ई नॉट क्या है, ई नॉट है भैया मानक इलेक्ट्रोड विभव, मानक इलेक्ट्रोड विभव है, ठीक है। आर क्या है, तो आर हमने बताया कि यहाँ पे नियतांक है, स्थिरांक है, फैराडे नियतांक भी आप लिख सकते हैं, सॉरी फैराडे नियतांक कह रहे हैं, मतलब गैस नियतांक है या गैस स्थिरांक है ऐसे, ठीक। अब उसके बाद टी क्या है, परम ताप है, ठीक। एन क्या है, नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन है बच्चों, इलेक्ट्रॉन की संख्या है भैया, क्योंकि कभी कभार पूछता है नेर्नस्ट समीकरण को उपयुक्त प्रतीकों के साथ लिखिए, तो सबसे जरूरी तो यही है, ठीक। एफ क्या है, फैराडे नियतांक है, जिसका मान छियानवे हजार पाँच सौ होता है, इतना कूलाम, ठीक। एम एन क्या है, धातु आयन की सांद्रता, धातु आयन की सांद्रता, ये इतना हो जाता है, ठीक है ना। तो ये रहा नेर्नस्ट समीकरण। आई बात समझ में? चलिए भैया इसको भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए, हो गया ना। चलिए अब देख लेते हैं एक और टॉपिक है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है बच्चों, लेकिन हम छोड़ भी तो नहीं सकते ना, क्योंकि अगर पूछ लिया जाएगा तो भैया बल्ले बल्ले हो जाएगी, पता चले यही बोलोगे कि मोनू सर ने तो पढ़ाया ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, बट हमने बताया ना बहुत ही सिंपल तरीके से लिखा है, ध्यान से समझिएगा। देखिए है कि सीसा संचायक बैटरी या सीसा संचायक सेल क्या होता है, इसकी कार्यविधि को समझाना है। तो सीसा संचायक सेल किसे कहते हैं, बड़े ही छोटे से शब्दों में, बड़े थोड़े शब्दों में हमने लिख दिया है बच्चों, ध्यान से समझना। सीसा संचायक सेल होता क्या है, इसका प्रयोग जो वाहन होते हैं, इन्वर्टर होता है, सोलर सेल आदि में किया जाता है, ठीक। बोले तो जो मतलब चाहे बाइक हो जाए, चाहे मोटर कार हो, बड़ी गाड़ी कोई भी कुछ हो, ठीक, इन्वर्टर वगैरह में जो सेल इस्तेमाल किया जाता है, यानी जिसको हम मतलब बार बार आवेशित कर सकते हैं, यानी निरावेशित डिस्चार्ज हो जाए फिर चार्ज कर सकें, वो सीसा संचायक सेल होता है। तो इन सभी में सीसा संचायक सेल का प्रयोग किया जाता है। इनमें कई सारे सीसा संचायक सेल को क्या करते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन में श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। उसी क्या है, फिर सीसा संचायक सेल में बात करें तो लेड एनोड का काम करता है तथा लेड ऑक्साइड एक विलयन जो होता है वो कैथोड का काम करेगा, ठीक है। ये इसमें क्या है, इसमें अगर हम बात करें बच्चों तो अड़तीस प्रतिशत सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल वैद्युत अनपघट्य का भी कार्य करता है, ठीक। जैसा कि आपको यहाँ फिगर में दिख रहा है भैया, अगर ये प्लस है तो प्लस में हमने बताया ये एनोड होता है, माइनस है तो ये कैथोड होता है।
ये कैथोड होता है, याद रखना, ये एनोड है बच्चों और ये कैथोड। अब एनोड पर क्या प्रक्रिया होती है, एनोड का काम कौन करता है, तो देखिए लिखा गया है सीसा संचायक सेल में लेड जो होता है एनोड का कार्य करता है, यानी जो इसमें पीबी होता है ये एनोड का काम करता है। और हमको पता है एनोड पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है, ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है, ठीक। और उसके बाद जो लेड ऑक्साइड होता है यानी PbO2, ये कैथोड का काम करता है, PbO2 ये कैथोड का काम करता है। और इस पे क्या होता है, अपचयन अभिक्रिया होती है, इस पे ऑक्सीडेशन होता है तो उस पे अपचयन। और उसके बाद अगर हम बात करें तो इसमें अड़तीस प्रतिशत सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल का सॉल्यूशन होता है और ये वैद्युत अनवघट्य का कार्य करता है, ठीक है। मतलब आपने देखा होगा आपके पास जो भी बैटरी होती है बच्चों, ठीक, आपके घर में जो बड़ी सी बैटरी इन्वर्टर में होती है, तो उसमें अगर आप देखें तो एक बड़े बड़ी सी बैटरी होती है और इसमें क्या होता है, इस तरह से, इस तरह से बच्चों क्या होता है, सीरीज होता है, ठीक है ना। इसमें जैसे यहाँ पर भैया इसका संपर्क इधर से हो गया है और ये चीज़ तो ये इसमें इधर गया, ठीक है, इसका इधर गया, ऐसे ऐसे करके क्या करते हैं, एक सीरीज बना करके, ठीक, कई बैटरियों को रख करके एक बड़ी सी बैटरी का निर्माण किया जाता है, वही कहलाता है सीसा संचायक सेल। और ये बहुत ही पावरफुल। इसमें अगर अभिक्रिया को पूछ लिया जाए कि इसमें निम्नलिखित अभिक्रिया जो होती है, तो आप देख लीजिएगा भैया एनोड और कैथोड पर ये जो रिएक्शन होती है वो चीज़ हमने यहाँ दर्शा दिया है, ठीक है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा इसमें हम डीपली जाएंगे नहीं, हाँ, लेकिन इतना ज़रूर है कि भैया आप इसको एक बार अच्छे से देख लीजिए, ठीक है ना। चलिए समझ में आ गया भाई अब कि सीसा संचायक सेल क्या होता है, ठीक, और इसका काम कहाँ। ज़्यादातर तो यही पूछता है बच्चों दो नंबर में, सीसा संचायक सेल क्या है, ठीक, इसका उपयोग कहाँ होता है, ठीक है ना, बस इतना। चलिए स्क्रीनशॉट कर लीजिए, हो गया। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आज के इस वीडियो में मज़ा आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो भाई प्यार से लाइक ज़रूर कर देना, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इसे मज़ेदार टॉपिक आप तक रेगुलर पहुंचते रहें। Love you, bye bye, take care. और हाँ, एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा।